भारत और कनाडा के संबंधों में गिरावट के बाद दोनों देशों से जुड़े कई तरह के सोशल मीडिया पोस्ट भी किए जाते हैं और इन सोशल मीडिया पोस्ट में कई तरह के दावे किए जाते हैं और इन दावों में कई बार सच्चाई बिल्कुल नहीं होती। इसी तरह का एक सोशल मीडिया पोस्ट किया गया है जिसमें दावा किया गया है कि भारत और कनाडा के संबंध बिगड़ने के बाद निज्जर हत्याकांड में justin trudeau के आरोपों के बाद राष्ट्रपति भवन से सिख समुदाय के सुरक्षा कर्मियों को हटा दिया गया है। इसके अलावा यह भी दावा किया गया कि आर्मी में सिख समुदाय के लोगों को छुट्टियां नहीं दी जा रही है। Press information bureau, press information bureau जो कि सरकार की प्रेस एजेंसी है, उसने इन पोस्ट की सच्चाई का पता किया और ये पाया कि दोनों दावे गलत हैं। हम बताएंगे कैसे, लेकिन सबसे पहले आपको बता दें कि 18 सितंबर को कनाडा के प्रधानमंत्री justin trudeau ने भारत पे आरोप लगाया कि निज्जर हत्याकांड में भारत की संलिप्तता है और इसके बाद दोनों देशों के संबंध बिगड़ गए। दोनों देशों ने एक दूसरे के खिलाफ एक से एक बड़े फैसले किए। लेकिन सोशल मीडिया पे जो पोस्ट वायरल हुआ उसमें यह दावा किया गया कि राष्ट्रपति भवन में जो सिख समुदाय के सुरक्षा कर्मी हैं उन्हें हटा दिया गया। दरअसल प्रेसिडेंट बॉडीगार्ड में और राष्ट्रपति भवन में लगे सुरक्षा कर्मियों में सिख समुदाय के लोग भी होते हैं। आपने कई बार टीवी माध्यम में, सोशल मीडिया माध्यमों में देखा होगा। और प्रेसिडेंट बॉडीगार्ड जो यूनिट है आर्मी की, उनका, उनकी जिम्मेदारी होती है कि राष्ट्रपति को एस्कॉर्ट करे और राष्ट्रपति की सुरक्षा करे। लेकिन सोशल मीडिया में जो दावा किया गया उस दावे में बिल्कुल सच्चाई नहीं है। पीआईबी के Fact Check टीम ने यह पाया है कि यह दावा गलत है और इसमें किसी तरह की सच्चाई नहीं है। दूसरा दावा किया गया कि आर्मी में सिख समुदाय के लोगों को छुट्टियां नहीं दी जा रही हैं इस घटनाक्रम के बाद, यानी 18 सितंबर के बाद। लेकिन पीआईबी ने यह भी पाया कि यह दावा भी गलत है। आर्मी में सिख समुदाय के लोगों को छुट्टियां नहीं दी जा रही हैं, इस तरह की कोई खबर, कोई फैसला नहीं लिया गया। तो सोशल मीडिया पे जो पोस्ट वायरल हो, हो रहे हैं और उनमें जो दो दावे किए गए, एक राष्ट्रपति भवन से जुड़ा और दूसरा सेना से जुड़ा हुआ, दोनों में सच्चाई बिल्कुल नहीं है। दरअसल पंजाब प्रांत के लोग यानी सिख समुदाय के लोग बड़ी संख्या में कनाडा में रहते हैं और भारत और कनाडा के संबंधों में गिरावट के बाद, द्विपक्षीय संबंधों में गिरावट के बाद सिख समुदाय और पंजाब से जुड़े और भारत कनाडा के रिश्तों से जुड़े कई तरह के पोस्ट किए जा रहे हैं और इन पोस्ट में कई तरह के दावे किए जाते हैं। बहुत दावों में बिल्कुल सच्चाई नहीं होती। कुछ जो लोग होते हैं जो मीडिया माध्यमों में जुड़े होते हैं, मीडिया माध्यमों से जुड़े होते हैं, उनके दावे में या उनकी खबरों में सच्चाई होती है। लेकिन इस तरह के दावों को जब आप सोशल मीडिया पर देखें तो तुरंत विश्वास न करें, बल्कि थोड़ा इंतजार भी करें। जरूर ये देखें कि आधिकारिक स्रोतों से क्या ये जानकारी जुटाई गई है कि नहीं। लेकिन दो पोस्ट जो राष्ट्रपति भवन और आर्मी से जुड़े किए गए हैं उनमें जो दावा किया गया है वो बिल्कुल और सरासर गलत है।